हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी mithai की रेसिपी। तो ये mithai हम बची हुई चीज़ों से बनाएंगे। तो घी, ये देखिए mithai हमारी घी, जब हम घी बनाते हैं उसके बाद में घी बनाने के बाद जो कुछ बचता है khoya एक तरह का, आज हम उसी से milkcake बनाएंगे। तो वीडियो शुरू कर लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी khoya ले लिया है। तो यहाँ पे हमने घी बना लिया है। जो malai, हम malai रोज़ doodh की निकालते हैं और बाद में हम पाँच छः दिन की malai इकट्ठी करने के बाद जो घी बनाते हैं और उसमें उसके बाद में जो कुछ बचता है वो khoya एक तरह का, तो उसी से हम आज ये milkcake बना के तैयार करेंगे। तो ये हमें ज़्यादा पुराना नहीं लेना है, चार पाँच दिन पुरानी malai का ही लेना है, वरना तो वो टेस्ट में अच्छा नहीं होता। तो इसमें अभी यहाँ पे मैंने एक गिलास doodh ऐड कर दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और doodh मिक्स करने के बाद में इसमें हम चार चम्मच बेसन डालेंगे। तो ये बेसन मैंने भून लिया है तवे के ऊपर डाल के। आप इसकी जगह मिल्क पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। मिल्क पाउडर से भी बहुत अच्छी mithai बनके तैयार होती है और बेसन का भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बेसन की बर्फ़ी बनाते हैं, बेसन के लड्डू बनाते हैं, बहुत सारी चीज़ें बेसन की बनाई जाती हैं। तो इसमें भी हम बेसन का यूज़ करेंगे और बेसन से ये बहुत Tasty mithai बनके तैयार होगी। तो एक बार इस तरह से mithai बना के देखिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और हर बार बचे हुए घी के खोए से आप ये mithai बनाना पसंद करोगे। तो इसको हम लगातार अच्छे से चला लेते हैं जिससे पैन में नीचे ना चिपके। और अभी साथ में ही मैंने इसमें एक कटोरी चीनी ऐड कर दी है। चीनी आप अपनी पसंद से डाल सकते हो, कम मीठा खाना है तो थोड़ा सा कम कर सकते हो, ज़्यादा पसंद है तो थोड़ी सी चीनी बढ़ा सकते हो। तो सारी चीज़ों को अच्छे से हमें इनको चलाना है जिससे पैन में नीचे ना जले। इस mithai को बनाने के लिए हमें दस मिनट लग जाते हैं और दस मिनट में बना के हम ये mithai तैयार कर लेंगे। तो अच्छे से हमें इसको लगातार चलाना है, क्योंकि अगर हम इसको यहाँ पे छोड़ देंगे तो ये पैन में नीचे जल जाएगा। ये देखिए, इसमें हमें घी डालने की और बिल्कुल ज़रूरत नहीं, क्योंकि इसमें पहले से ही बहुत ज़्यादा घी है। तो अभी हमें क्या करना है, इस टाइम पे हम इसमें तीन चम्मच जो नारियल का बुरादा होता है, नारियल कोकोनट पाउडर, तो उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। इससे बर्फ़ी में बहुत ही अच्छा एक टेस्ट आता है कोकोनट पाउडर से।
और यहाँ पे आप अपनी पसंद से और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो, काजू, बादाम, पिस्ता, कुछ भी। तो मैं इसमें फ़िलहाल कुछ भी ऐड नहीं कर रही हूँ, बस मैंने ये नारियल का पाउडर ऐड किया है। और अभी हम एक ट्रे को, किसी भी बर्तन को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे घी से। ये देखिए मिठाई हमारी बनके तैयार हो चुकी है, तो इसमें हम डाल देंगे। तो सारा पेस्ट मैंने इसमें डाल दिया है और इसे अभी अच्छे से चम्मच से हम इसको फैला देंगे। इक्वली सब जगह हमें अच्छे से इसको स्प्रेड कर देना है। और एक घंटे के लिए इसको हम इसी तरह या तो काउंटर पे छोड़ देंगे या फिर इसको फ्रिज में रख देंगे, जल्दी हमें सेट करना है। तो फिर अभी मैं इसको एक घंटे के बाद में आपको दिखाती हूँ। ये देखिए एक घंटा हो चुका है, मैंने इसको फ्रिज में रख दिया था। तो अभी हम इसको चारों तरफ से इक्वली कट कर लेंगे। पहले हमें इसको चारों तरफ से ये एक्स्ट्रा पार्ट हटा देना है, जिससे हमारे पीस अच्छे से कट जाएं। तो जिस शेप में भी आपको पीस निकालने हैं बर्फ़ी के, उसी शेप में आप कट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं मिल्क केक बना रही हूँ, तो उसके मिल्क केक का देखा होगा आपने, उसके बड़े-बड़े पीस होते हैं। ये देखिए मिठाई हमारी बहुत ही ज़्यादा Tasty और बहुत ही अच्छी बनके तैयार हुई है। तो एक बार इस तरह से मिठाई बनाकर देखिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरी आने वाली हर नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।